mandi nirikshak के एग्जाम की तैयारी करें, इस वीडियो को पूरा देखना, प्रॉपर समझाया गया, यहाँ से क्वेश्चन बनाता ही बनाता है। वीडियो को अंत तक देखना और चैनल मैंने को सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन करना, जो हमारे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, जरूर ज्वाइन करना। चलिए वीडियो को शुरू करते, पूरा देखिए।
देखिए टॉपिक है आपका जलप्रपात। देखो ये डेटा है, आपको मैं समझा रहा हूं एकदम क्लियर। इस डेटा को आपको याद करना है, ठीक है। डेटा को याद करना है कौन सा चीज कहाँ पे है और किसकी विशेषता क्या है। आप देखेंगे चित्रकूट जलप्रपात के बारे में बस्तर जिले में पड़ता है, इंद्रावती नदी पर है। उसके बारे में यहाँ पे डेटा दिया गया, इसकी ऊंचाई कितनी है, नब्बे फीट है। छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा या चौड़ा जलप्रपात है और भारत का न्याग्रा कहलाता है ये। अब आप एक चीज समझना कि ये भारत का न्याग्रा कहलाता है, मतलब इस पे इतने क्वेश्चन बनेंगे जितना आप सोच भी नहीं सकते, और बनते भी है एग्जाम में। देखिए किताबें सबके पास होंगी, पर हम आपको बताते हैं कि एक्चुअल में पढ़ना क्या है करके। इसको याद कर लो, ऊंचाई याद कर लो, ठीक है। इसकी डेटा को, इस इंडेक्स को आपको याद करके चलना है। आने वाले समय में हम आपको बेहतर क्लास और देंगे और बेहतर कर देंगे। हम चाहते हैं हमारे जो पेड मेंबर्स है, स्टूडेंट्स है, उनकी हम तैयारी को ऐसा कर दें कि प्री वो एक बार में पास हो जाए, ठीक है। तो चित्रकूट के बारे में डिटेल आपके स्क्रीन पे दिख रहा है। सात धारा जलप्रपात, दंतेवाड़ा, इंद्रावती नदी। देखिए नदियाँ जो कॉमन नदियां है उसको तो आपको साथ में लेके चलना पड़ेगा। आप नोट्स बनाते वक्त कॉमन नदी को अलग लिख सकते हो, है ना। इसके बारे में दिया है कि भेड़ाघाट से भी ज़्यादा सुंदर कहा जाता है, ठीक है। और देख लो इसके बारे में क्या क्या दिया है। देखो इसमें जो धाराएं दी है, बोध धारा, कपिल धारा, पांडव धारा, कृष्ण धारा, शिव धारा, बाण धारा और शिव चित्र धारा, ये धाराएं वहां पे मिलती है। इतनी सुंदर है ये सात धारा है ना, लिखा है ना सात धारा जलप्रपात। तो ये सात नाम यहाँ पे दिए हुए हैं और आपको बिल्कुल इसको याद करके चलना है। कहने का मतलब क्लास को समझना कि जितने भी इंपॉर्टेंट इंडेक्स है वो आपके पास एक जगह पे आपके मोबाइल्स में आ जाएंगे, आपको रात में रिवाइज करना है। अब मैं आपका वीकली टेस्ट भी लूंगा, जो हम पढ़ेंगे शनिवार को वीकली टेस्ट होगा, तो याद रखिए वीकली टेस्ट भी होगा और हर चीज को हम अच्छे से करा के देंगे आपको हर समय, ठीक है। आगे देखेंगे आप, चलो स्क्रीन पे आपको पूरा वीडियो दिख रहा होगा। अगला है तीरथगढ़ जलप्रपात, कहाँ पे है? बस्तर, नदी है मुनगा बहार, है ना, ठीक है, मुनगा बहार नदी पर है। तीन सौ फीट डेटा दिख रहा है आपको, है ना। कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान इस पर स्थित है।
ठीक है, याद रखिए ये डेटा, ये चीज़ें मैं जो आपको समझा रहा हूँ, ये सभी मैं अलग-अलग हम जब नदियाँ का टॉपिक किए हैं उसमें हम कर चुके हैं, पर ये इकट्ठा डेटा अगर आपके पास होता है बहुत ही अच्छा होगा। अगला है पवई जलप्रपात बलरामपुर चिनान नदी पर कन्हार की सहायक नदी पर बना है। ये चीज़ें समझेंगे, मैंने कहा भी था उस समय कि आपको चीज़ें समझना है, कौन से नदी पर, कौन से ज़िले पर, कौन से तहसील पर और उसकी विशेषता क्या है। कांगेर धारा जलप्रपात ये भी बस्तर पर है, कांगेर नदी पर है और यहीं पे कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान भी स्थित है, है ना। मैं एक चीज़ आप लोगों को समझा दे रहा हूँ, ये पूरा एनालिसिस रहता है प्रीवियस ईयर्स के पेपर के हिसाब से। आने वाले समय में मैं क्लास में बहुत कुछ नया करना चाहता हूँ और मैं आपको डाउट क्लास का भी एक सेशन दे दिया हूँ कि आपको कुछ डाउट लगता है आप उसको पूछ सकते हैं और मुझसे जानकारी ले सकते हैं, है ना। ठीक है, देखिए यहाँ पे अगला है तमड़ा घूमर जलप्रपात, ये भी बस्तर पर है। तमड़ा है ना, माडुमा के निकट इसकी ऊंचाई है 100 फीट। ठीक है, तो चीज़ों को समझिए, हर चीज़ तो मैं पढ़ के बता दूंगा आपको, पर याद रखिए डेटा आपको पीडीएफ के माध्यम से दे दिया जाएगा, तो आपको इसको याद करना है, है ना, याद करना है और विशेष पॉइंट को ध्यान में रख के चलना है। आगे आप देखेंगे तो अगला देखेंगे मेदिनी घूमर जलप्रपात जो कि बस्तर पर है। मटनार नाला बारसूर से बारसूर से पहले चित्रकूट से 24 किलोमीटर दूरी पर है। देखिए सभी नहीं करना, पर इंपॉर्टेंट को छोड़ना भी नहीं, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है ये, पर आपको इसे याद रखना पड़ेगा। तो देखिए पूरा चीज़ को तो मैं आपको पढ़ के ही बताऊंगा, इससे अच्छा है कि जब मैं इसका पीडीएफ दूं आप याद करना चालू करना। वीकली टेस्ट में मैं इसके ऑब्जेक्टिव लेके आऊँगा, तब आपको और जो आपने याद किया है वो अच्छा से हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते कुछ इंपॉर्टेंट जलप्रपात को ही हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में, बाकी सब आपको याद करना है, जिला, नदी और जलप्रपात का नाम, इससे बाहर क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो कुछ इंपॉर्टेंट को मैं आपको करा रहा हूं इस वीडियो में, ध्यान से देखिए। तो देखिए अमृत धारा जलप्रपात के बारे में आता है एग्जाम में ना, जिला कोरिया, नदी हसदेव। ठीक है, देखो ये इसके बारे में डिटेल दिया है कि मनेन्द्रगढ़ बैकुंठपुर मार्ग पर नागपुर से 7 किलोमीटर दूरी पर ऊंचाई 80 से 90 फीट की चौड़ाई, ये पूरा डिटेल दिया है। यहाँ पे शिव मंदिर का मेला लगता है। पर याद रखिए ये न, इसका जलप्रपात, उसका जिला और नदी को आपको याद रखना पड़ेगा। मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वो करा दे रहा हूं, पर बाकी सब आप याद करना चालू करेंगे। ठीक है, आगे आप देखेंगे ये जलप्रपात भी बहुत इंपॉर्टेंट है, अकुरी नाला, ये भी कोरिया में है, अकुरी नाला नदी पर है। इसको कुछ कहा जाता है the natural air conditioner of Korea. Air conditioner क्या करता है? ठंडा करता है। तो याद रखिए ये भी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। वहीं पे राम झरना, राम झरना से बहुत क्वेश्चन आया है और केंदई जलप्रपात से बहुत क्वेश्चन आया है। कहाँ पे है? कोरबा, कोरबा में है, केंदई नदी पर है, कटघोरा के समीप है। राम झरना कहाँ? रायगढ़ में है, पहाड़ी से उद्गम है। याद रखिए चीज़ें ना मैं समझा रहा हूँ वही जो एग्जाम में पूछा गया है, ऐसे में कुछ भी आ सकता है, पर हम 10 साल के पेपर को देखें यही सब क्वेश्चन से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बना है। ठीक है, यहाँ पे देखेंगे सरभंजा सरगुजा में है, मांड नदी पर है, मैन पार्ट में टाइगर हिल के पास है। इंपॉर्टेंट है, है ना, जैसे कि सात देवधारा महासमुंद में है। ठीक है, तो चीज़ों को समझिए, याद रखिए ज़्यादा जलप्रपात है, मैं ऑब्जेक्टिव दूंगा ये क्लियर हो जाएगा। ठीक है ना, आगे देखते हैं। तो आगे आप देखेंगे ये कुछ नाम है, जैसे बोगतुम, रानी दरहा, है ना, पुलपाड़ा, ये सबसे भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछा गया है। गोदना, है ना, याद रखिए आप इन्हीं क्वेश्चनों को अच्छे से ध्यान दीजिए और इन्हीं क्वेश्चनों को कीजिए। ठीक है, वीकली टेस्ट में और समझाऊंगा मैं, हो सका तो इस, इसका एक और अगला पॉइंट पार्ट मैं लेके आऊँगा आप लोगों के लिए और समझाने के लिए। ठीक है, इस वीडियो में।